Hello guys, welcome to Manan classes. आज हम डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज सेवन डी का क्वेश्चन नंबर 24 एंड 23 के बारे में। तो देखते हैं आज इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करते हैं अपन, और फिर इसके बाद में अपन Remainder and factor theorem के बारे में Chapter-8 के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए सबसे पहले आपका 23 क्वेश्चन गिवन है, ये वाली वैल्यू इसकी इक्वल है, ये आपको गिवन है। Using the componendo and dividendo find x ratio y की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो देखिए सबसे पहले यदि मैं कंपोनेंटो एंड डिविडेंडो अप्लाई करूं यहाँ पे, तो अपन जानते हैं ये प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो प्रॉपर्टी आप सारा आपको बताया हुआ है, तो अपन चलते हैं सीधा x cube plus twelve x, ऊपर वाली वैल्यू तो सेम रखते हैं कंपोनेंट एंड डिविडेंडो में, नीचे और ऊपर, और फिर नीचे ऊपर तो क्या करते हैं, नीचे वाली क्वांटिटी को माइनस यानी प्लस, और नीचे क्या करेंगे माइनस, तो ये माइनस होगा, तो six x square plus minus minus का टू, ये आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसमें भी सेम यही करेंगे, तो y cube plus twenty seven y upon में y cube plus twenty seven y, ये मैं लिख सकता हूँ। यहाँ पे ये वाली क्वांटिटी तो प्लस करना है और यहाँ पे माइनस, तो nine y square plus twenty seven, यहाँ पे कितना जाएगा minus nine square minus twenty seven. अब देखिए, अब एक फॉर्मूला अपन जानते हैं यहाँ पे, कौन सा, ए प्लस बी का क्यूब क्या होता है, ए क्यूब प्लस, अब यहाँ पे x है तो मैं इसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ, वरना तो अपन डायरेक्ट कैसे भी लिख सकते हैं कि थ्री ए स्क्वायर बी को पहले ला सकते हैं या थ्री ए स्क्वायर को बाद में ला सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको जो वैल्यू गिवन है वो देखो इसका स्क्वायर नहीं है, तो क्या गिवन आपको थ्री बी स्क्वायर है, या फिर मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ ए बी स्क्वायर और प्लस में three a square b plus में बी स्क्वायर। यदि यहाँ पे माइनस है तो जहाँ पे आपको b की पावर माइनस दिखे वहाँ पे माइनस लगा दो, माइनस नहीं b की पावर ओड में दिखे, ओड का मतलब जिसमें वन थ्री फाइव यानी टू से डिविजिबल कोई नंबर आए उनको अपन क्या बोलते हैं, ओड नंबर कहते हैं। तो यहाँ पे भी आपका क्या है, बी क्यूब है, तो यहाँ पे भी आपका क्या आएगा माइनस। बी की पावर को देखना आपको। अब देखिए यदि मैं इसमें कंसेप्ट को अप्लाई करूं तो देखिए इस वाली क्वांटिटी को मैं क्या लिख सकता हूं यहाँ पे three into x into टू का स्क्वायर लिख सकते हैं। और इसको क्या लिख सकता हूं मैं, three into x square into two, ये लिख सकता हूं ना। तो ये फॉर्मूला मिल गया आपको किसका, x प्लस टू का होल स्क्वायर। यहाँ पे और यहाँ पे माइनस है तो x माइनस टू का होल क्यूब है, होल क्यूब। सेम ही उसमें अप्लाई करेंगे तो x प्लस थ्री का क्यूब आ जाएगा, क्योंकि थ्री का क्यूब है यहाँ पे, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, y माइनस थ्री का क्यूब। अब मैं ये जानता हूँ कि ऊपर पावर और नीचे पावर सेम दी हुई है, तो इनका पूरे का पावर हो जाएगा, यानी x plus two upon x minus two इस पूरे पे whole cube equal to y plus three upon में y माइनस थ्री का होल क्यूब। अब अपन एक कंसेप्ट ये भी जानते हैं कि यदि पावर सेम होती है तो बेस क्या हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ए की power m equal to b की पावर m गिवन है, तो यहाँ पे क्या है, पावर इक्वल सेम है तो बेस क्या हो जाएंगे, इक्वल। तो ये इन बेस को देखो पावर सेम है थ्री और थ्री, तो मैं बेस को क्या कर सकता हूँ, इक्वल। तो x प्लस टू अपॉन में x minus two equal to y plus three upon में y माइनस थ्री, ये मैं इनको लिख सकता हूँ, ठीक है। अब देखिए वापिस वही कंपोनेंट एंड डिविडेंड अप्लाई कर दूं तो देखो कितना लिखेंगे, x plus two plus x minus two upon में x plus two minus x plus minus x plus two equal to y plus three plus y minus three upon में y plus three minus y plus three. देखो थ्री से तो थ्री कैंसिल आउट नहीं, y से y कैंसिल आउट होगा, यहाँ पे थ्री से थ्री कैंसिल आउट, टू से टू कैंसिल आउट, x से x cancel out. Remaining value को देखिए, x प्लस एक्स कितना, टू एक्स, नीचे कितना फोर इक्वल टू, यहाँ पे कितना टू वाई, नीचे कितना सिक्स, कैंसिल आउट कर सकते हैं। अब देखो ये वाली वैल्यू तो इससे कैंसिल आउट और ये इस वैल्यू से ये कैंसिल आउट, कितनी वैल्यू मिली x upon two equal to y upon में थ्री। ये वाली वैल्यू तो इधर आएगी और ये वाली वैल्यू इधर आएगी, तो x upon y equal to two upon three. ये कौन सी प्रॉपर्टी से आया है ऐसे, बाई अल्टरनेंडो से, ठीक है। तो अब मैं लिख सकता हूं कि x ratio y equal to two ratio three. ये आपको इस क्वेश्चन के अंदर फाइंड करके रिप्रेजेंट करना था। चलते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक आपको एल्जेब्रिक जितने भी फॉर्मूले हैं उनका वीडियो अपलोड किया हुआ है, उस वीडियो को आप ज़रूर देखिए, क्योंकि फॉर्मूले कहीं पे भी आ सकते हैं, तो उनको पहले सबसे पहले आप माइंड में सेट करो, फिर जाके आप क्वेश्चनों पे आओ। तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, उसको देखना ज़रूर, तब जाके आप, तब जाके आपके क्वेश्चन सोल्व होने स्टार्ट होंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 24 क्या कहता है, ये वाली वैल्यू गिवन है, प्रूव करके ये रिप्रेजेंट करना है। तो सबसे पहले देखिए x upon a equal to y upon b equal to z upon c equal to मैं k मान लेता हूँ यहाँ पे लेट करके, कोई कांस्टेंट क्वांटिटी कुछ भी मान लेंगे। तो मैंने क्या मान लिया यहाँ पे k। अब मैं फर्स्ट और इस लास्ट को इक्वल करूं तो x अपॉन में a इक्वल टू k, यहां से k x की वैल्यू कितनी आ जाएगी ए के, यूज होगा, देखो वहां पे x क्यूब है, यूज होगा। फिर इसको और इसको लूंगा तो y upon b equal to k है, तो k y की वैल्यू कितनी आएगी y equal to b k। Same ही अपन इसमें भी अप्लाई करेंगे, क्या लिखेंगे कि z upon c equal to k, तो z की वैल्यू कितनी आएगी c k। अब इस तीनों का अपन यूज करेंगे, इक्वेशन फर्स्ट, इक्वेशन सेकंड और इक्वेशन थर्ड, इन तीनों का उसकी लेफ्ट हैंड साइड में यूज करते हैं। देखो अब लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं, लेफ्ट हैंड साइड कितनी है एक्स क्यूब अपॉन में a cube plus y cube upon में b cube plus z cube upon में सी क्यूब। इसमें वैल्यू पुट करके आपको three x y upon y z upon a b c निकालना है। तो देखिए x की वैल्यू कितनी है a इस पूरे का क्यूब अपॉन में ए क्यूब प्लस बी के का क्यूब अपॉन में b cube plus c k का क्यूब अपॉन में सी क्यूब हो जाएगा। अब मैं इतना जानता हूं कि ए कोई दो क्वांटिटी मल्टीप्लाई की पावर है तो पहले इस पे पावर फिर इस पे पावर, यानी ए की पावर के बी की पावर थ्री, ए की पावर थ्री इंटू बी के की पावर थ्री और नीचे कितना है ए की पावर क्यूब है, प्लस बी की पावर क्यूब और के की पावर क्यूब अपॉन में b cube plus c cube k cube upon में सी क्यूब। ये मैं इनको रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। अब देखिए ये वाली वैल्यू कैंसिल आउट, ये भी कैंसिल आउट और ये भी कैंसिल आउट। रिमेनिंग वैल्यू वो क्या मिली आपको, K cube plus K cube plus K cube कितना आया, थ्री के क्यूब आ गया। अब इस थ्री इंटू इस के को क्या लिख सकता हूं मैं, के इंटू के इंटू के, यानी के क्यूब को मैं तीन बार के लिख सकता हूं, यानी थ्री टाइम्स के लिख सकता हूं। अब देखो यहाँ पे के क्यूब को लिखा है मैंने, तो थ्री इंटू इस के की वैल्यू यही तो है, ये जरूरी थोड़ी है, इस के की वैल्यू मैं ये भी पुट कर सकता हूँ, तो दूसरे के की वैल्यू ये पुट कर दो और तीसरे के की वैल्यू यहाँ से ये पुट कर दो, तो कितना जेड अपॉन में सी। इन सारों को आप मल्टीप्लाई करोगे तो three x y z upon में ए बी सी, ये आपकी क्या है, राइट हैंड साइड। तो हैंस प्रूफ, ये आपको प्रूफ करके रिप्रेजेंट करना था, ठीक है, समझ में आया होगा। अब अपन डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 एंड 25 के बारे में। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 25 को सबसे पहले आपको क्या गिवन है कि B is the main proportion between the A and B, यानी बी मेन proportion है, तो मेन का मतलब इन दोनों के बीच में आएगा। तो ये एक proportion के अंदर है, तो इनको मैं क्या लिख सकता हूँ, A upon B equal to B upon C equal to K, ये मैं इनको रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ से देखिए थोड़ी सी मैं इसको सोल्व करता हूँ। A upon B equal to K है, तो ए की वैल्यू कितनी आएगी, बी की आ जाएगी। फिर मैं ये बोलूँ कि बी अपॉन सी की वैल्यू सी के है, तो यहाँ से बी की वैल्यू कितनी आएगी, सी के, ये आ जाएगी। यदि इस बी की वैल्यू मैं यहाँ पे पुट कर दूँ तो ए की वैल्यू कितनी आएगी, सी के स्क्वायर, यानी ए की वैल्यू सी के स्क्वायर और बी की वैल्यू सी के आपको क्वेश्चन के अंदर पुट करना है। तो देखिए सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, ए की पावर फोर, ए की power two, B square plus B cube B square, B की power four plus B C square plus C की पावर फोर। अब देखिए ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू आपके पास में सी के का स्क्वायर की पावर फोर प्लस ए की वैल्यू सी के स्क्वायर का होल स्क्वायर, बी की वैल्यू कितनी है सी के, तो सी के का होल स्क्वायर यानी होल स्क्वायर, तो ये लो। फिर बी स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर कर दीजिए, स्क्वायर नहीं है इसकी पावर फोर ही है, देख लेता हूँ यहाँ पे फोर है, तो कितना आएगा, बी की पावर फोर यानी सी के का की पावर फोर आ जाएगा। आगे में इस बी की पावर फोर है तो सी के इस पूरे की पावर फोर, इसको क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे बी स्क्वायर है तो सी के का whole square into C square plus C की पावर फोर, ये अपन इनको लिख सकते हैं। अब इसी को मैं सोल्व करूं तो देखो कितना आ रहा है, सी की पावर फोर और के की पावर कितना एट आ जाएगा। यहाँ से सी स्क्वायर के की power four into C square K square plus C की पावर फोर के की पावर फोर अपॉन में सी के की पावर फोर और इसकी भी power four, C square K square into में सी स्क्वायर प्लस सी की पावर फोर, ये मैं लिख सकता हूँ। आगे मैं इसी को सोल्व करूँ तो देखिए सी की पावर फोर, यहाँ से सी की पावर फोर और के की पावर फोर कॉमन आ रहा है, तो सी की पावर फोर और के की पावर फोर को मैं कॉमन निकालूं तो देखो सी की पावर फोर तो बाहर आ गई, के की पावर एट में से चार पावर बाहर आ गई तो अंदर कितनी फोर पावर रिमेनिंग बचेगी। यहाँ पे ये सी की पावर टू और सी की पावर टू फोर हो गई ना, तो ये तो बाहर आ गई, और यहाँ से ये के की पावर फोर भी बाहर आ जाएगी, रिमेनिंग वैल्यू कितनी है के स्क्वायर प्लस यहाँ पे तो पूरा ही बाहर आ गया तो रिमेनिंग वैल्यू वन अपॉन में यहाँ से मैं c की पावर फोर को कॉमन निकालता हूँ, तो c की पावर फोर को कॉमन निकालें तो अंदर कितना c की k की power four k square plus one. देखो सेम वैल्यू से same value cancel out, c की पावर फोर सी की पावर फोर कैंसिल आउट होके कितनी आएगी k की पावर फोर आपकी लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू आ जाएगी। ये थी आपकी इसकी लेफ्ट हैंड साइड। अब चलते हैं इसकी राइट हैंड साइड। तो देखिए right hand side, right hand side में क्या है आपके, आपके पास में एक स्क्वायर अपॉन में सी स्क्वायर। तो सबसे पहले ए की वैल्यू देखिए कितनी है, सी के का होल स्क्वायर, सी के स्क्वायर का होल स्क्वायर अपॉन सी की वैल्यू सी स्क्वायर है। देखो पहले इस सी का स्क्वायर करेंगे तो सी स्क्वायर, फिर के स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे तो के की पावर फोर अपॉन में सी स्क्वायर, ये वाली वैल्यू कैंसिल आउट, वैल्यू कितनी है के की पावर फोर। ये इक्वेशन नंबर सेकंड और ये फर्स्ट, इन दोनों इक्वेशन से क्या लिख सकते हैं कि from equation first and second से कह सकते हैं अपन कि left hand side equal to right hand side, तो नीचे हैंस प्रूफ। ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, अच्छा क्वेश्चन था और ट्वेंटी फोर भी अच्छा क्वेश्चन था, देखना ध्यान से। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। अब ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन काफ़ी बार आएंगे, यानी इस टाइप के क्वेश्चन अपने पास में बहुत सारे अपन क्वेश्चन कर लिए, आप कर सकते भी हो, फिर भी मैं आपसे आपको बता देता हूँ। देखिए क्वेश्चन नंबर 25 क्या कर रहा है, 26 क्या कर रहा है कि ये वाली वैल्यू गिवन है और फिर ये बोला है कि use the property of proportional to find. सबसे पहले ये फाइंड, आपको कंडीशन गिवन है, ये फाइंड करना है। तो देखिए ये जो कंडीशन है इसी को मैं प्रॉपर्टी अप्लाई करूँ, कौन सी, कंपोनेंटो एंड डिविडेंटो। तो देखिए seven m plus two m plus seven m minus two n upon में seven m plus two n minus seven m plus two n equal to five mine plus three upon में फाइव माइनस थ्री। देखो ये वाली वैल्यू तो कैंसिल आउट और ये वाली वैल्यू इससे कैंसिल आउट। सेवन और सेवन कितना, फोर्टीन एम अपॉन में four n equal to eight upon में टू आ जाएगा। कैंसिल आउट आप कर सकते हो। पहले इन दोनों को मैं लेके जाऊं तो m अपॉन एन इसकी वैल्यू आ जाएगी एट अपॉन टू। देखो ये फोर तो इधर आएगा तो ये लो फोर, फिर ये फोर्टीन इधर आएगा तो ये फोर्टीन लो। इस टू से इसको मैं कैंसिल आउट करूँ टू और इससे आप कैंसिल आउट करोगे तो कितना सेवन। तो m अपॉन एन की वैल्यू एट अपॉन सेवन और इसी को मैं लिख सकता हूँ m ratio n equal to eight ratio seven. ये आपको यहाँ से प्रूव करके रिप्रेजेंट करना था। तो ये तो था आपका फर्स्ट। सेकंड की बात करूँ तो सबसे पहले आपको यही गिवन है m upon n equal to eight upon seven. देखो यहाँ पे क्या है, m का स्क्वायर है और एन का स्क्वायर है, तो सबसे पहले इसका स्क्वायर करते हैं। तो इसका स्क्वायर कैसे करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायर लगा दो। M का स्क्वायर करेंगे तो m स्क्वायर, n का करेंगे तो n स्क्वायर, एट का करेंगे तो सिक्सटी फोर, सेवन का करेंगे तो फोर्टी नाइन। ये आप जानते हो, ये आपको आना चाहिए। अब कंपोनेंटो एंड डिविडेंटो अप्लाई करेंगे तो इसमें मैं कंपोनेंटो अप्लाई करूं तो कितना m square upon m square, ऊपर माइनस करो नीचे, ऊपर प्लस करो नीचे माइनस करो, फिर सिक्सटी फोर अपॉन में सिक्सटी फोर यहाँ पे क्या करें प्लस, और यहाँ पे कितना ये माइन फोर्टी नाइन है और ये माइनस का फोर्टी नाइन, कहाँ से आया ये, बाई कंपोनेंटो एंड डिविडेंटो से। देखिए ये तो आपको मिल ही गया। इसको मैं सोल्व करें तो कितना आएगा, नाइन और फोर थ्री थर्टीन और टेन एक इलेवन वन थर्टीन अपॉन में माइनस करेंगे तो फोर्टीन माइनस नाइन कितना फाइव, सिक्स माइनस फाइव कितना फिफ्टीन। तो इसका आंसर आपके पास में आ जाएगा। आंसर मैं देख लेता हूँ कितना आएगा।
इसको आगे भी सोल्व करना पड़ेगा आपको। देखो इसको मैं डिवाइड करूं 15 से, 113 को 15 से डिवाइड करूं तो 105 कितनी बार 7, कितना रिमेनिंग 13 माइनस 5 कितना आ जाएगा 8, 8 ही आएगा, तो 8 अपॉन में 15। क्या लिख सकता हूं इसको मैं, 7 8 बाई 15। ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 27, 27 में है if x and y both are positive, यानी फर्स्ट के अंदर x एंड y क्या गिवन आपको, पॉजिटिव गिवन है। फिर two x square minus y ratio x y equal to one ratio three, then find x ratio y, ये फाइंड करना है। तो देखते हैं इस क्वेश्चन को सब फटाफट। तो देखिए सबसे पहले आपको रेशियो गिवन हो तो इसको तो मैं ये लिख सकता हूँ कि x square minus five y whole square upon, यानी वाई स्क्वायर रेशियो तो upon x y equal to one upon में थ्री, ये मैं इसको लिख सकता हूँ। आगे देखिए, आगे मैं ये अपॉन ये करूँ, यानी इसके अपॉन में ये लगा दूँ, इसके अपॉन में ये लगा दूँ, बात एक ही है। तो टू एक्स स्क्वायर अपॉन में x y minus five y square upon में कितना आएगा, x y equal to one upon में थ्री। इसकी एक पावर इससे कैंसिल आउट और इसकी एक पावर इससे कैंसिल आउट, रिमेनिंग वैल्यू कितनी, two into x upon y minus five into y upon x equal to one upon में थ्री, ये रिमेनिंग वैल्यू मिली। तो लेट करके x upon y equal to क्या मान लूँ, टी मान लेता हूँ। तो देखो ये टी यहाँ पे पुट करूँ तो टी, देखो यहाँ से टी आया है तो y अपॉन रेसिप्रोकल करो, y अपॉन x की वैल्यू कितनी आएगी, वन अपॉन में टी आ जाएगी, ठीक है। तो ये टू टी फिर minus five y upon x की वैल्यू कितनी है, वन अपॉन में टी इक्वल टू में कितना, वन अपॉन थ्री, ये आ जाएगा। एलसीएम लेंगे तो कितना, टी तो एलसीएम आ जाएगा, यहाँ पे कितना टू टी स्क्वायर, यहाँ पे कितना five equal to one upon में थ्री आ जाएगा। अब इस थ्री को तो इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना सिक्स टी, और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना फिफ्टीन, और फिर इसको इधर मल्टीप्लाई लेके जाऊंगा तो टी। यहाँ से इसी को मैं क्या ले सकता हूँ, इसी को मैं लिख सकता हूँ six t square minus t minus का फिफ्टीन इक्वल टू जीरो, ये इसकी वैल्यू आ जाएगी। अब इसको मैं फैक्टराइज करूंगा तो Quadratic equation का पूरा चैप्टर डाला हुआ है, आप अपलोड किया हुआ है, देखना ध्यान से आप कर सकते हो। फिर भी मैं इसको बताता हूँ। देखो सिक्स टी, इस टी के ऐसे फैक्टर बनाने हैं जिनका सम तो कितना आना चाहिए माइनस वन, प्रोडक्ट कितना आना चाहिए। देखो सिक्स और इसका दोनों का मल्टीप्लाई माइनस का नाइन्टी, तो ऐसी वैल्यू कौन सी है माइनस टेन और नाइन प्लस का नाइन, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो यह आ जाएगा, दोनों को ऐड करो यह आ जाएगा। ठीक है, तो कितना लिखो माइनस टेन टी प्लस का नाइन टी, ठीक है, प्लस का नाइन टी माइनस का फिफ्टीन इक्वल टू जीरो। दो दो के फैक्टर बनाइए। फर्स्ट में कॉमन कितना आ रहा है टू टी, कितना आ रहा है टू टी, तो यहाँ से टू कॉमन आएगा कितना थ्री, यहाँ से टी कॉमन आएगा कितना टी, यहाँ से फाइव में से तो फाइव यानी टेन में से टू आएगा तो फाइव टी बाहर आ जाएगा, प्लस थ्री टी को मैं कॉमन निकालूँ तो यहाँ पे कितना आएगा थ्री निकालना है ओनली, कितना आएगा three t minus five equal to zero. अब देखो three t minus five common आएगा तो रिमेनिंग वैल्यू कितनी two t plus three equal to zero, दोनों का मल्टीप्लाई जीरो है तो मैं लिख सकता हूँ कि three t minus five equal to zero या फिर two t plus three equal to zero आ जाएगा। यदि मैं यहाँ से टी की वैल्यू निकालूँ तो माइनस ये तो प्लस आ जाएगा उधर जाके, और इसके साथ जो मल्टीप्लाई वो यहाँ पे आ जाएगा, एक वैल्यू ये आएगी और दूसरी वैल्यू ये आएगी माइनस थ्री अपॉन में टू। अब t की वैल्यू कितनी है x upon y equal to five upon में थ्री, और यहाँ पे t की value x upon y equal to minus का थ्री अपॉन टू। अब अगले ने साफ बोला हुआ है कि x और y क्या होने चाहिए, पॉजिटिव क्वांटिटी होनी चाहिए, तो ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव नहीं है, तो ये वाला केस इम्पॉसिबल नहीं है। तो आपकी जो x ratio y की वैल्यू आ जाएगी फाइव रेशियो थ्री में, ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। चलते हैं इसके सेकंड पार्ट पे। देखो तो इसका सेकंड पार्ट क्या कह रहा है अपन को कि x फाइंड, ये तो फाइंड करना है आपको, और sixteen into a minus x upon a plus x का cube equal to a plus x upon a minus x, ये आपको गिवन है। यहाँ से क्या निकालना है आपको, x की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए सिक्सटीन इंटू, इसको मैं लिख सकता हूँ ना ऐसे, a माइनस एक्स का cube upon a plus x का cube equal to a plus x की power one upon a minus x की पावर वन। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, टू की पावर फोर लिख सकते हैं। अब ये वाली वैल्यू इसके साथ मल्टीप्लाई होगी तो क्या आएगा, a प्लस एक्स की पावर फोर, और ये वाली वैल्यू इसके साथ मल्टीप्लाई होगी तो a माइनस एक्स की पावर फोर। बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएगी। अब देखिए तो two upon four equal to two की power four a plus a plus x minus one upon, यानी a plus x upon a minus x का होल की पावर फोर हो जाएगी। अब देखो इन दोनों का पावर क्या है, सेम है, तो टू की वैल्यू कितनी आएगी, plus minus a plus x upon में ए माइनस एक्स ये आ जाएगा। यहाँ से एक्स की वैल्यू आपको निकालनी है, तो देखते हैं। देखो एक चीज, एक कंसेप्ट मैं आपको बता रहा हूँ कि x square equal to y है, तो यहाँ पे पावर सेम है तो x की वैल्यू कितनी आएगी, प्लस माइनस वाई आएगी, ये ध्यान रखना आप। पावर फोर थी तो भी प्लस माइनस आएगा, सिक्स होती तो भी प्लस माइनस ही आएगा। अब देखिए, अब टू इक्वल टू यहाँ पे दो वैल्यू मिल जाएगी आपको, तो मैं चलिए यहीं पे लिख देता हूँ two equal to a plus x upon a minus x, एक वैल्यू तो ये मिल जाएगी और जो दूसरी वैल्यू है वो मिल जाएगी two equal to minus a plus x upon में ए माइनस एक्स, ये आपकी दूसरी वैल्यू और ये फर्स्ट वैल्यू। तो मैं फर्स्ट को लेता हूँ सबसे पहले, two equal to a plus x upon में ए माइनस एक्स, ये वैल्यू अपने पास में मिल जाएगी। कंपोनेंट एंड डिविडेंड तो अप्लाई करते हैं, तो कंपोनेंट और डिविडेंड अप्लाई करेंगे तो देखो कितना आएगा यहाँ पे two plus one upon two minus one equal to a plus x plus a minus x upon में a plus x minus a plus x. तो यहाँ पे तो कितना three upon one equal to ये कैंसिल आउट, तो कितना टू ए अपॉन, इसको मैं कैंसिल आउट करूँगा तो कितना टू एक्स, ये तो कैंसिल आउट, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, ये इधर और ये इधर, तो ए की वैल्यू एक्स की निकालनी थी ना, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी अपने पास में ए अपॉन में थ्री। यदि मैं सेकंड केस लूँ ये वाला, तो इस माइनस को यहाँ पे लगा दूँ, बात तो एक ही है, तो कितना minus two equal to a plus x upon में ए माइनस एक्स। तो देखिए अब इस वाली वैल्यू को मैं क्या ले सकता हूँ, minus two component and dividendo minus two upon minus two, ये प्लस वन और ये minus one equal to A plus x upon A plus x, यहाँ पे ए माइनस एक्स और यहाँ पे A minus A plus x, ये कैंस ये वाली वैल्यू इससे कैंसिल आउट और ये एक्स से एक्स कैंसिल आउट। देखो कितना माइनस का कितना वन अपॉन माइनस का three equal to two A upon में टू एक्स, ये तो कैंसिल आउट और ये माइनस से माइनस कैंसिल आउट, तो one upon A equal to A upon x. मुझे निकालनी है एक्स की वैल्यू, तो ये तो इधर मल्टीप्लाई और ये इधर मल्टीप्लाई, कितना आ जाएगा थ्री ए। ये आपका इस क्वेश्चन के दो आंसर, एक तो एक्स की वैल्यू ये आएगी और दूसरे एक्स की वैल्यू ये आएगी। तो ये था आपके 27 एक्सरसाइज, तो ये आपकी कंप्लीट है। नेक्स्ट अपन नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट जो चैप्टर अपना स्टार्ट करेंगे remainder theorem and factor theorem के बारे में। तो इसी के साथ थैंक यू सो मच।